अगर आपने मेरे चैनल को वितर सब्सक्राइब नहीं किया है तो जहाँ पे सब्सक्राइब का रेट क्लिक बटन दिख रहा है उसे क्लिक कर दीजे और अगर आपको मेरे लेटेज और न्यू वीडियो देखने है तो प्रेस बेल आइकिन तेक कमपनी उपू ने अप्रेल महीने में अपने बेजल लेज बजट स्मार्टफून 83 को 4GB RAM के साथ बजार में उतारा था यह फोन 4GB RAM के साथ 6GB स्टोरेज स्पोर्ट करता है तथा कमपनी ने इस फोन को 15,990 रुपे के एक इमत पर लॉंच किया था वहीं आज कमपनी ने अपने इस हिट स्मार्टफून का एक और नया मॉडल इंडिया में पेश कर दिया है ओपू 83 को 2GB RAM के साथ लॉंच किया गया है इस फोन को सिर्फ 8,990 रुपे की कीमत पर ओनलाइन शॉपिंग साइट्स के साथ ही आफलाइन रिटेल स्टोर्स से भी खरीदा जा सकता है ओपू 83 के इस नए वेरियंट को कपनी ने 2GB RAM मेमोरी पर पेश किया है 2GB RAM के साथ यह फोन 16GB की इंटर्नल स्टोरेज स्पोर्ट करता है कमपनी ने RAM वा मेमोरी के अलावा फोन की अन्य स्पेसिफिकेशन समान ही रखी है इस फोन को 18,9 आस्पेक्ट रेशियो वाली 5.7 इंच की HD डिस्प्ले पर पेश किया गया है जो 2.5 डिकर्व ग्लास से प्रोटेक्टिड है यह फोन कलर OS 3.2 आधारत Android Nougat पर लॉंच हुआ है जिसके साथ 2.5 GHz चौसट बिट साकता Core Mediatic MT6-763T chipset पर रन करता है OPPO A83 को कमपनी ने फोटो सेंट्रिक स्मार्टफोन के रूट में पेश किया है फोन के बैक पैनल पर जहां LED फ्लेश के साथ 13 MP का रियर कैमरा दिया गया है वहीं सेलफी के लिए यह फोन आर्ट MP का फ्रंट कैमरा स्पोर्ट करता है इस फोन का सेलफी कैमरा अपनीब यूटी इंटेलिजेंस से बहतरीन फोटो कैप्चर करने की क्षमता रखता है तथा साथ ही इसे AI ब्यूटिफिकेशन्स तक्नीक से लेस किया गया है ओपो ए तिरासी में कमपनी ने फिजिकल फिंगरप्रिंट स्केचर ना देकर इसे सिर्फ फेशिल अनलॉट तक्नीक के साथ पेश किया है कमपनी का दावा है कि यह फोन एक्स और थाइस प्वाइंट्स के यूजर के चेहरे को स्कैन कर महज 0.8 सेकंड में अनलॉक होने की क्षमता रखता है यह फोन बेसिक कनेक्टिविटी फीचर्स के साथ चारजी वोईल्टी वर डूल सिम स्पोर्ट करता है वहीं पावर बैक अप के लिए इसमें 3090 मह की बैटरी दी गई है थांक यू